परातरे आने वाले हैं, आप सभी अधिकांस सनातनी भवनों में जो लोग सनातन धर्व को मानते हैं, उन सब के घर में मातारानी की सेवा होती है, पूजा होती है, छोटे-छोटे बाल गोपाल भी, बच्चीया भी, कन्याय भी, नवरातरी का बृत करते हैं, कई लोग कठोर स लेकिन अधिकांस जो अपने आपको सनातनी मानते हैं, उनमें इस्रदा रखते हैं मातारानी में, वो लोग ब्रत करते हैं, पर एक और चीज, एक क्वेशन बार बार हमारे सामने आता है, कि कुल देवी कौन है हमारी, कैयों को पता ही नहीं होता है कि हमारी कुल देवी कौन है और कैयों को मालूम होता है लेकिन वो पूजा पार्ट का उतना उनका मन नहीं होता है तो बड़ी समस्याइं होती हैं कोई कह रहे हैं हमारे काम रुक रहे हैं हमारा परिवार आपस मही, बाई बाई में ब्रांतियां वनी हुई हैं, दून्द होता है। ऐसी कई छीजों को हम बारे बार सुनते हैं। आपने देखा होगा, अगनिये कोंड हूता है, हमारे घरों में अलग-अलग इस्थान होता है। कहीं कुबेर का इस्थान होता है, कहीं बरुन का इस्थान होता है, कहीं अगनी का इस्थान होता है, वैसे ही हमारे घर में हमारे देवी देवताओं का कुल देवी का भी एक इस्थान होता है, और एक बात मैं आपको भली प्रकास से बता दूँ, अगर आप लोग समझ लें, अगर हमारे कुल देवी हमसे प्रसन हो जाए, हमारी कुल देवी अगर हमसे प्रसन हो जाए, तो मैं दावे से कह सकता हूँ, साथ दिन में आपकी किस्मत बदल सकती, मात्र साथ दिन में, जो आपके काम रुक रहे हैं वो चलने लग जाएंगे, आपके घर में असांती है, तो यह सब दुन्द कैसे होते हैं जानते हों जब हमारे देवी देवता हम से रुष्ट होते हैं आज मैं आपको एक ऐसा उपाई बताने जा रहा हूँ जो आप लोगों ने बहुत कम बहुत रेर सुना होगा अगर आप इसको सचे मन से कर लें सरद्धा के साथ कर लें आप लोगों के जीवन के बहुत सारी समस्यां अपने आप मिट जाएंगे काम की समस्यां मिट सकती है जोब की, कलेज की, नेगडिव एनरजी की और देवी देवताओं के जो देवी देवता हमारे जैसे पित्र रुष्ट हो जाते हैं या देवी हमारी कुल देवी आप कितने लोग ऐसे हैं जो कल देवी का नाम तक नहीं जानते हैं अपनी देवी का जब कि सब के घरों में कल देवी होती है, हरे एक घर में कल देवी होती है जो सनातनी होते हैं सब की कल देवी होती है, लेकिन किसी को उसकी पड़ी नहीं है तो मेरे पास में एक option है, मैं एक उपाई बताने जा रहा हूँ, आप अगर इस उपाई को करेंगे, बहुत चोटा चोटा उपाई है, कुछ चीजे मैं लिखवा रहा हूँ इस वीडियो के माद्यम से, आप वो बस तू लिखने पहले दो, आप वो बस तू लिखने में आराम से आपको बताऊंगा, आप वो बस तू लिखते चले जाएंगे, और फिर में इसका प्रियोग बताऊंगा, कि आपको इसका प्रियोग क्या करना है, आप बड़े साबधानी से इन चीजों को, एक तो चाहिए आपको छोटा सा लाल कपड़ा, एक चंदन का पाउडर जो हो यह क्यो लाले लेजिए? एक ही चाहिए और थोड़ी सी भस्म लेजिए, एक हल्दी की गांट लेजिए और इसके बाद में आप एक लोवान वाली धूप, आप जाके पंसारी को बोलेंगे के लोवान वाली धूप देदो, तो वो दे देंगे, एतनी से छोटी सी गांट हो वो भी उसमें अपने पास रख लिजे, अब इसका प्रियोग बताता हूं, इसका प्रियोग क्या है? जो छोटा सा लाल कपड़ा मैंने आपको बताया है, ये सारी चीजें उसी में रख देनी हैं आपको, चाए वो हल्दी की गांठ हो, चाए वो क्योला हो, चाए वो थोड़ लाल छोटा सा कपड़ा होगा चोटी सी पोटली बनानी इतनी से ज्यादा बड़ी नहीं बना देनी है चोटी सी और लाल धागा ही चाहिए उसके लिए कलाबा का प्रियोग कर सकते हैं उसको पोटली में बंद कर दीजे सारी चीजें और सारी चीजें बंद करके पोटली बना कर उसको नवरात्रे के पर्थम दिन आप अपने मुक्ष दरवाजे पर कहां आगे नहीं मुक्ष दरवाजे के पीछे हमारे जो कुल देवी का इस्थान कह लीजिए या जो अस्ट देवियां है अस्ट शिद्धियां है उनका जो इस्थान है वो हमारे प्रमुख जिसको मैंगेट आप लोग बोलते हैं उसके पीछे उसी के उपर फ्रेंट पे नहीं बेक साइड में उसके उपर आपको य नहीं और नौ के नौ दिन जब तक आप नवरातरे बिर्त करेंगे पोटली वहीं बंदी रहें बरत कीजिए जब भी आपके घर में आरती धूबती हो वहां पर भी थोड़ा साफ कर दीजिए जल तो आप चड़कते अपने घर के आज और मातर साथ दिन में इसका करेंगे यह मुझे इसमें कुछ नहीं चाहिए आपसे मैंने अपने निज स्वार्त के लिए इसको कुछ नहीं बनाया है मैंने कहीं पढ़ा मैंने आपको बता दिया इसके पीछे एक ही रीजन है कि जितने भी शनातनी है उन सब के घरों में सुख सान्ती समर्दी बनी रहे और वो भगवान की चरणों की सेबा करें अपने बच्चों को संसकारी बनाए मत रितना सा मेरा स्वार्त है इसके लावा मेरा कोई स्वार्त है आप